8 and 24 कैसे फाइंड करें, स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल आसान तरीके से सीखेंगे, तो आप इस video को पूरा ध्यान से देखें। तो यहाँ पर हम अपना अभाज्य गुणनखंड विधि काम में लेंगे। इससे पहले हमने भाग विधि से भी सीखा हुआ है, ठीक है। तो सर्वप्रथम हम इनके गुणनखंड कर देंगे। तो 18 के गुणनखंड करते हैं। देखिए, गुणनखंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसमें अपने प्राइम नंबर से डिवाइड करना होगा। प्राइम नंबर कौन से रहते हैं? 2 3 5 7। 2 का भाग दिया 18 में, भाग गया 9 बार। 9 में 3 का भाग जा रहा है कितना? 3 बार। 3 में 3 का भाग आपका 1 बार। 18 के गुणनखंड के आगे 2 गुणा 3 गुणा 3। इसी तरीके से 24 के गुणनखंड करते हैं। इसमें 2 का भाग गया 1 बार 2 बार, 12 में 2 का भाग 6 बार, 6 में 2 का भाग 3 बार, 3 में 3 का भाग आपका 1 बार। तो 24 के गुणनखंड के आगे 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 3। अब मैं हमेशा आपको एक ट्रिक शेयर करता हूं जिससे कि आप hcf ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। वो ट्रिक क्या है? बिल्कुल सिंपल है। इसका फुल फॉर्म याद करो, क्या होता है? Highest common factor. HCF यानी कॉमन फैक्टर लेना है, यानी उभयनिष्ठ गुणनखंड लेना है। कॉमन फैक्टर क्या होता है? ऐसा फैक्टर, ऐसा गुणनखंड जो इसमें भी है इसमें भी है। कौन है? 2। उसके बाद 3 यहाँ भी है यहाँ भी है। 2 गुणा 3 कितना होता है? 6। यही आपका hcf है। hcf क्या है? ऐसी संख्या जो कि दी गई संख्या को पूर्णतः विभाजित करती है। आप 6 का भाग 18 में तो जा रहा है, 24 में भी जा रहा है। इसको ऐसे समझ सकते हैं।